और आज 11 स्पेशल की शुरुआत एक बहुत बड़ी खबर के साथ करेंगे खबर जमशेद पूर से हैं जहां विरायक सर्यूराय के कारियाले में तोड़ फोड हुई है आसामाजिक तत्वों ने इस घटना को अंजाम दिया है कारियाले में काम करने वाले एक यूवक की पिटाई की गई है और ये मामला सिद्गोडा थाने में दर्श किया गया आप उस यूवक को दिखा देख सकते हैं कि वो कैसे हाथ दिखा रहा है हाथ में उसके चोट लगी ये शक सर्यूराय के कारियाले में काम करता था वो तोड़ फोड जहां पर हुई है वहां की तस्वीरे देखिए उल्टी पड़ी हुई टेबल, मेज जो गिरी हुई है, अलमारी जो गिरी हुई है और ये टूटे हुए शीशे ये टुकडे बता रहे हैं कि वहां पर तोड़ फोड हुई है तो इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं तोड़ फोड के बाद की ये तस्वीरे हैं कारयाले की ये किचन वहां का जहां किचन में भी सामान को अस्तवेस्ट कर दिया गया है तोड़ फोड जबर्दस तरीके से की गई है आप इन तस्वीरों में देखिए वहाँ काम करने वाले एक शक्स को चोट आई है, मीडिया को वह अपने चोट दिखाता हुआ, ये शक्स दोनों हाथों में देखिये हैं, वो दिखा रहा है चोट, विधायक सर्यू राय वहाँ पर मौजूद हैं और इन तस्वीरों में देखिये, जे शक्स को चोट आई है, वो शक्स अपने चोट दिखाता हुआ, सिदगोडा थाने में ये मामला दर्श किया गया है, जम शेदपूर में विधायक सर्यू राय के कार्याले में तोड़ फोड हुई है, कहा जा रहा है का समाजिक तत्वों ने इस तोड़ फोड को अंजान दिया है, आपको तस्वीर जम शेदपूर में कई बड़ी हिमत वाले लोग हैं, सासी लोग हैं, उनकी कमजोर नस कहीं दबती है, तो उनको पीडा होती है, दर्द होता है, दर्द होता है तो ऐसी घटनाए करते हैं, अब कमजोर नस काउन दब गई हम लो तो भाई, ऐसे ही चलते रहते हैं, पहर के न नीचे हाथ के नीचे काउन किसी नस आ गई कोई कमचोड में कई बड़ी हमत्वाले हैं को देखिए इन तस्वीरों में तोड़ फोड की तस्वीर हैं आप देख सकते हैं कि विदायक जैसा की बता रहे हैं कि कुछ लोगों को दर्ध हुआ होगा कि कुछ लोगों को दर्ध हुआ होगा तो सवाल यही उठता है कि आखिर ऐसा कौन सा काम उन्हें किया है जिससे कि कुछ लोगों को दर्ध हुआ है वो कौन लोग हैं जिने दर्ध हुआ है जिन्होंने तोड़ फोड़ की इस उल्टी हुई मेज और पियूश का रुक करते हम सीधा पियूश हमारे साथ हैं पियूश आप घटना स्थल पर हैं फिलाल क्या कुछ चल रहा है विधायक सर्यूराइ कह रहे हैं कि भाई वो ऐसे काम करते हैं जिससे कईयों को दर्ध होता है और उसी दर्ध का एक साइड एफ घटना को अंजाम दिया है उससे जल्द पकड़ लिया जाएगा पुलीस के आला अधिकारी घटना इसल पर पहुंच चुके हैं साथ ही साथ आसपास में जो लगेवे सिसी टीवी है उसको पुलीस खंगाले में जुटी है लेकिन एक सबसे बड़ा सबसे बड़ी बात ये कि शर्यूरायर ने साफ कह दिया है कि अगर पुलीस अर्शक्षम है इन अपराधियों को या इन लोगों को पकड़ने में तो यहां की जद्धा उनको पकड़के पुलीस के आवाले करेगी क्योंकि उनके पास पिश्टल भी था पिश्टल के सारे वह अंदर गुसते हैं ज तो क्या इस कारयाले की सूरक्षा में कोई गार्ड वहां तैनात नहीं था सिर्फ एक शक्स कारयाले में काम करता है क्योंकि क्योंकि यह को करयाले है सर्यु राय के अ कुनाव में कहीं और कख यह करेड़ अभी ओभी तंद रिया है way सब्सक्राइब और विदायक सर्यूराय का जो बयान हम सुन रहे थे वो बोल रहे हैं कि उनके काम से बहुत लोगों को दर्द होता है कुछ ऐसे ही लोग होंगे जिनने उने दर्द हुआ है और उसका साइड एफेक्ट ये देखने को मिल रहा है तो अब अगर पुलिस की बात करें तो पुलिस की जाच के इस दिशा में आगे बढ़ रही कि क्या लग रहा है कि कितने की संख्या में लोग आए थे मारपीट की है जाहिर सी बात है जैसा कि आप बता रहें कि उसमें से कुछ लोगों के पास पिस्टल भी था तो ये छोटे-मोटे चोरु चक्के तो नहीं थे बहुत प्लान करके और उसके बाद फिर इस घटना को पंजाम दिये गया है क्या कुछ कह रहे हैं विदायक साब करी जो हैं और यह जांच कर रहे हैं कि आखिरकार यह जो लोग हैं वह कहां से आई आस पर उसके थे कि उनको बाहर से बलाए गया था तो सारी बिंदूओं पे जाच चल रही है जी अविशेक चले अपियुशा आप हमारे साथ बने रही है आपसे एक और खबर पर हम चर्चा करेंगे वो खबर हम दर्शकों को फिलाल दिखाएंगे कि भाई जो खबर है वो उस पर बात होगी लेकिन फिलाल यह तस्वीर ने देखिए यह तस्वीर है विदायक सर्यूराय जो कंप्य प्यूटर ऑपरेटर है उससे बातचीत करते हुए सारा माजरा समझते हुए फिलाल पुलिस जाच कर रही है चुकि एक विधायक के कार्याले पर अगर इस तरीके का घटना होती है तो यह एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है कि भाई अगर विधायक के कार्याले पर इस तरीके से दिंतारे अगर हमला हो जा रहा है तो आम लोगों का क्या होगा इस मामले में पुलिस को त्वरित तोर पर संग्यान लेते हुए और जल्द से जल्द जो अपराधी है चाहे वो CCTV फुटेज के सारे या प्रतयक्ष दर्शियों के सारे किसे भी तरीके से पर कार रवाई जरूर करनी चाहिए पुलिस को एक इग्जेंपल सेट करना चाहिए कि अपराध जो है अगर कोई करता है तो उसे बक्षा नहीं जाएगा तो यह तस्वीरें आप देखिए यह सर्यूराय के उस कार्याले की तस्वीरें जहां तोड़फोड हुई है विदाएक सर्यूराय चोट देखते हुए उस शक्स की जो उस वक्त कार्याले में मौझूद था अमित कम्प्यूटर ओपरेटर आप देख सकते हैं कि मेज कुरसी सब कुछ पलट दिया गया है यह तस्वीरें एक्स्क्लूसिफ तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं विदाएक सर्यूराय के कार्याले में तोड़फोड हुई है और अब वहाँ पर पुलिस तो पहुँच चु की है अब एक्स्क्लूसिफ तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं सबसे पहली तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं आप देख सकते हैं कि किस तरीके सब सारा सामान अस्त व्यस्त कर दिया गया है तो इन तस्वीरों को देखिए एक्स्क्लूसिफ तस्वीरें जमशेद पूर की जहां पर विधायक सर्यू राय के आवा कार्याले में तोड़ फूर हुई है लगता है कि जमसेद पूर में कई बड़ी हिमत वाले लोग हैं सासी लोग हैं उनकी कमजोर नस कहीं दबती है तो उनको पीड़ा होती है दर्द होता है दर्द होता है तो ऐसी घटनाए करते हैं अब कमजोर नस कौन दब गई हम लों तो भाई ऐसे ही चलते रहते हैं कायर के नीचे हाथ के नीचे कौन किसकी नस आ गई कोई कमजोर नस दबी होगी दबी होगी तो उनको दर्द हुआ होगा दर्द हुआ तो दर्द का भणास निकाला हम लों के आफिस में आकर तो ये कायर लोग हैं लगता है कि जमसेत्व में कई बड़ी